माध्यप्रदेश विधान सभाचुनाव में महिज कुछ ही महीने बागी है इससे पहले बाबकी नगरी उज्जेन की राजनीती में एक वारल ओड्यू ने भूचाल ना दिया है जिसमें शेहर के कॉंग्रेस अधियक्ष अपनी ही पार्टी के कारेकरता से बहस करते सुनाई दे रही है कि उज्जेन धार्मिक नगरी है और यहां किसी भी मुस्लिम को टिकेट नहीं मिल सकता लगभग 5 मिनिट 2 सेकंड के इस ओड्यू में विधान सभा में उज्जेन उत्तर और दक्षन से टिकेट दिया जाना लगभग तेहोने के साथ ही कुछ वरिष्ट नेताओं को अब शब्द भी कहे जा रही है अब पहले एक बार आप ये ओड्यू सुनिए जब ये ओड्यू बारल हुआ तो कॉंग्रेस शहर अध्याक्षिर रभी पथौरिया ने इसे फर्जी करा दिया है वही इस मामले को महिला कॉंग्रेस नेता नूरी खान पार्टी फॉरम पर रखने की बात कर रही है उस आडियो को मैंने सुना है उसमें मेरी आञाज नहीं है वह अडियो फेक आडियो है कोश शडंत कारियों दोरा वह आडियो बना के उसको अडियो को जारी किया गया है आने वाले समय में कॉंग्रेस की सरकार आने वाली है मेरी बढ़ती हुई लोग पुर्तिया को देखते हुए इस तरीके के जो करत्य किया गया है कोई शर्णते कारियों दोरा किया गया है मैंने हमेशा से कहा है कि कॉंग्रेस पार्टी जिसको भी टिकेट देगी पूरी ताकत से पार्टी उसके साथ है दिखिए आपकी माध्यम से मुझे जानकारी मिली है कि उजेन शेहर अध्यक्ष ने इस तरह की भाषा का अपयूग किया है और मामला बहुत ही गंगीर है मैं इस पूरे मामले में पार्टी के वरिश नेताओं से चर्चा करूँगी और इस मामले में मैं अपनी और सी कोई भी बात पार्टी प्लेटफॉर्म पर करना चाहूँ अब हम आपको बताते हैं कि पूरा माजरा क्या है दरसल 15 जून को कॉंग्रेस नेता नूरी खान अपने समर्थकों के साथ पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ से मिलने भुपाल पहुंची थी जहां उन्होंने सभी लोगों के साथ मिलकर कमलनाथ के सामने उज्जैन उत्तर से अपनी दावेदारी पेश की कॉंग्रेस नेता नूरी खान अपने समर्थकों के साथ पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ से मिलकर उज्जैन लोट आई लेकिन नूरी खान के एक समर्थक जो की उनके साथ भोपाल गए थे उन्हें इस शहर कॉंग्रेस अधियक्ष रवी बधहरिया ने पोन किया लगभग 5 मिनिट 2 सेकंड तक बाद चीट भी हुई और ये बताने की कोशिश की गए कि कॉंग्रेस नेता नूरी खान कितना भी जोर लगा ले लेकिन विदानसभा चुनाब में उन्हें उज्जैन उत्तर से टिकेट नहीं मिलने वाला पार्टी उज्जैन उत्तर से माया त्रिवेदी और उज्जैन दक्षिन से राजेंद्र वशिष्ट का टिकेट लगभग तैकर चुकी है इस ओडियो में कॉंग्रेस के बरिश्चने ता डॉक्टर बटुशंकर जोशी को भी बुरा भला कहते हुई ये दावा किया गया कि इस बार चुनाब में बटुशंकर जोशी कुछ नहीं कर पाएंगे अब उनके दिन चले गए जो करना है वो मुझे ही करना है अब ये औरियो तेजी से वारल हो रहा है इसकी वज़े से उजेन से भुपाल तक बवाल मचा हुआ है हाला की रवी बदहुरी आई से बीजेपी की चाल बता रही है उधर आदियो वारल होने के बाद शहर कॉंग्रेस अधियक्ष रवी बदहुरिया को प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी ने ततकाल प्रभाब से पद से हटा दिया है पहले प्रदेश कॉंग्रेस कमीटी के उपधिहक्ष राजीव सिंग ने उन्हें नोटिस जारी करके तीन दिन में सफाई देने को कहा था लेकिन बाद में एक और आदेश जारी करके उन्हें ततकाल बद मुक्त करते हो इस सफाई देने तक हटा दिया गया है मैं मुसलिम समाज ने मदोरिया के बयान के खिलाफ पर रोज जटाया था अब कॉंग्रेस ऐसी दूविदा में फस गई कि ये विबाद गले की हटी बन गया है